हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक के किस स्थान के अभिलेख को रानी का अभिलेख कहा जाता है? याद रखिएगा, रानी के अभिलेख के नाम से प्रसिद्ध कौन सा अभिलेख है? यह है कौशाम्बी अभिलेख। कौन सा? कौशाम्बी का जो अभिलेख है उसे हम रानी का अभिलेख के नाम से भी जानते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन सा प्रांत मौर्य साम्राज्य से बाहर था? तो मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत ना आने वाला प्रांत कौन था? तो ऑप्शन डी असम जो है वो कभी भी मौर्य साम्राज्य का हिस्सा नहीं रहा था। तो ऑप्शन डी क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि अशोक का सबसे छोटा स्तंभ लेख कौन सा है? तो देखिए अशोक का सबसे छोटा स्तंभ लेख जो था वो था रुमिन देई। रुमिन देई जो सबसे छोटा स्तंभ लेख था। स्तंभ लेख आप समझते हैं, अशोक अशोक के द्वारा बहुत सारे स्तंभ खड़े करवाए गए थे। उसमें इन्होंने अपने धर्म के बारे में, अपने बारे में, अपने राजा राज शासन के बारे में इस स्तंभ में अपने बारे में लिखवाया था, अभिलेख लिखवाया था। तो इन स्तंभ पे जो लेख लिखे होते हैं उसे हम स्तंभ लेख कहते हैं। और अशोक के द्वारा सबसे छोटा स्तंभ लेख कौन सा था? वो था रुमिन देई का। रुमिन देई, ऑप्शन ए क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक के कुल कितने गुहा लेख अब तक मिले हैं? देखिए फ्रेंड्स, गुहा लेख वैसे अभिलेख को कहते हैं जो गुफाओं में बनाया जाता है। तो गुफाओं में बनाए हुए लेखों को हम क्या कहते हैं? गुहा लेख कहते हैं। और अब तक अशोक के बनवाए गए कुल कितने? तो कुल तीन। कुल कितने? कुल तीन गुहा लेख अभी तक हमें अशोक के प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है कि मौर्यकालीन गुफाओं में सर्वाधिक प्राचीन गुफा निम्न में से कौन सी है? Very popular, very important and very जो है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि सबसे पुरानी सबसे प्राचीन गुफा कौन सी थी? तो ऑप्शन बी बराबर की गुफा जो है वो मौर्यकालीन गुफाओं में सबसे प्राचीन गुफा है। अच्छा, आपको ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बराबर की गुफा कहाँ पे स्थित है, तो याद रखिएगा बराबर की गुफा जो है वह बिहार राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक का सबसे लंबा सबसे लंबा स्तंभ लेख निम्न में से कौन सा था? अभी छोटा मैंने बताया, अब जो है सबसे लंबा आपको बताना है कौन सा था। तो अशोक के द्वारा सबसे लंबा जो स्तंभ लेख था वह था सातवां। ठीक है, सात अशोक के द्वारा कुल सात अभी स्तंभ लेख खड़े खड़े किए गए थे, जिसमें से सातवां जो है वो सबसे लंबा स्तंभ लेख था। ऑप्शन सी क्या होगा? राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक का उसके किस लघु शिलालेख में बुद्ध, शाक्य एवं अशोक का नाम मिलता है? तो अशोक के द्वारा जितने भी जो है शिलालेख प्राप्त हमें हुए हैं, तो किस जगह से हमें उसके बारे में जो जानकारी उनके बारे में मिलती है, बुद्ध शाक होने की और अशोक नाम की जानकारी हमें मिलती है, वह मिलती है हमें मास्की लघु अभिलेख में। कहाँ से? मास्की लघु अभिलेख। ये मास्की जो है ये लघु अभिलेख जो है हमें कर्नाटक राज्य से प्राप्त हुआ है, यह कर्नाटक राज्य में है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का answer option B. Next question देखिए कि मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? गुप्तचर मतलब आप समझते हैं स्पाई या फिर जासूस आप कह सकते हैं। तो गुप्त काल में जो है जो स्पाई होते थे, जो जासूस होते थे, उन्हें हम किस नाम से, उन्हें गूढ़ पुरुष के नाम से बुलाते थे। किस नाम से? गूढ़ पुरुष के नाम से बुलाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? बहुत इंपॉर्टेंट है, सांची के स्तूप का निर्माण करवाया गया था किसके द्वारा? अशोक के द्वारा। ऑप्शन ए क्या होगा? करेक्ट होगा, अशोक के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए अशोक के जो अभिलेख शिलालेख जो लिखे गए थे वो ब्राह्मी स्क्रिप्ट में थे, उसे पढ़ पाना जो है आम आदमी के लिए नामुमकिन था। तो सबसे पहली बार उसको डिकोड किया गया था किसके द्वारा? जेम्स प्रिंसेप के द्वारा। याद रखिएगा, जेम्स प्रिंसेप के द्वारा सर्वप्रथम जो अशोक के शिलालेख उनको पढ़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षत्रियों का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में है? तो कलिंग युद्ध पे जो है अशोक की विजय हुई थी, इसके बारे में साथ ही साथ क्षत्रियों का वर्णन जो है अशोक के किस शिलालेख में हमें प्राप्त होता है? तो इसका राइट आंसर है शिलालेख थर्टीन। कौन से? शिलालेख थर्टीन में हमें यह प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत के किसके दरबार में आए थे? प्रसिद्ध यूनानी राजदूत जो थे मेगास्थनीज, वो भारत के किसके दरबार में आए थे? वह चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक के अधिकांश अभिलेख किस भाषा व लिपि में है? तो देखिए अशोक के अधिकांश अभिलेख और भाषा जो, भाषा व लिपि जो है वो किस भाषा और लिपि में है अभिलेख उनके? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन ए प्राकृत और ब्राह्मी में। तो मैंने जैसे आपको बताया था कि अशोक का जो अभिलेख प्राप्त हुआ था जेम्स प्रिंसेप जिसको डिकोड किए थे वो ब्राह्मी लिपि में था, और ब्राह्मी लिपि जो है लोग नहीं पढ़ पाते थे आम आदमी। तो जो है अशोक के अभिलेख जो है उनका भाषा प्राकृत था और कौन सा लिपि में था? वो सभी ब्राह्मी लिपि में था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस श्रीलंकाई शासक ने अपने आप को मौर्य सम्राट अशोक के आदर्शों के अनुरूप ढालने की कोशिश की? तो श्रीलंका का वो कौन सा शासक था जिसने अशोक सम्राट अशोक के आदर्श के रूप में अपने आप को ढालने की कोशिश की? तो राइट आंसर है तिस ने। क्या ना, आ, किसने? तो तिस ने जो है, तिस नाम के जो राजा थे उन्होंने अशोक के आदर्श के अनुरूप अपने आप को ढालने की कोशिश करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौर्य काल में एग्रोनोमाई किसे कहा जाता था? तो एग्रोनोमाई के नाम से कौन जाने जाते थे अशोक काल में? राइट आंसर इसका ऑप्शन बी, सड़क निर्माण कराने वाले अधिकारी। ठीक है, सड़क निर्माण कराने वाले अधिकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि अशोक के बारे में जानने के लिए सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है? तो अशोक की जानकारी अगर आपको लेनी है तो अशोक के शिलालेखों से सबसे महत्वपूर्ण और सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी आपको वहीं से मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें अशोक का नामोल्लेख हुआ है? मतलब उनका नाम का उल्लेख कौन से अभिलेख में हुआ है? तो अशोक का नाम जो है किस अभिलेख में? राइट आंसर है गुर्जरा अभिलेख में। कहाँ? गुर्जरा अभिलेख में जो है वो अशोक का वहाँ पे नाम आपको मेंशन देखने को मिलता है।
प्रश्न संख्या 18 है कि मौर्य काल में सीता से क्या तात्पर्य था? देखिए मौर्य काल में सीता किसे कहते थे? सीता कहते थे कि राजकीय भूमि से प्राप्त आय को हम सब क्या कहते थे? सीता। राजकीय आय से प्राप्त भूमि को, राजकीय भूमि से प्राप्त आय को हम सब सीता के नाम से बुलाते थे मौर्य काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की हत्या किस शुंग वंश की स्थापना 180 पूर्व में की? तो देखिए अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की हत्या करने के बाद किस शुंग वंश ने 185 ईसा पूर्व में जो है शुंग वंश की स्थापना की थी? राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए पुष्यमित्र। पुष्यमित्र ने जो है बृहद्रथ जो कि अंतिम मौर्य सम्राट थे इनकी हत्या कर दी थी 185 ईसा पूर्व में और शुंग वंश की स्थापना यहीं से शुरू होती है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए कि पुष्यमित्र शुंग मौर्य सम्राट बृहद्रथ की राजकीय सेना में किस पद पर आसीन था? तो पुष्यमित्र शुंग जो जिसने शुंग वंश की स्थापना की थी वो बृहद्रथ के जो है राजकीय सेना में किस पद पर आसीन था? यह आसीन था सेनापति। कौन से पद पे? सेनापति पद पे आसीन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि कौम या फिर कांव वंश का संस्थापक कौन था? मैंने बताया था आपको पिछले वीडियो में कि कौम वंश की स्थापना जो है 30 ईसा पूर्व में हुई थी, 30 ईसा पूर्व में हुई थी इसकी स्थापना। और इसके संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक थे वसुदेव। कौन थे? Vasudev. Very important question. Next प्रश्न है कि सातवाहन स्लैश आंध्र सातवाहन वंश का संस्थापक कौन था? तो सातवाहन वंश का संस्थापक कौन था? वह था सिमुक। सिमुक के द्वारा सातवाहन वंश की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवाहनों ने पहले स्थानीय अधिकारियों के रूप में काम किया था, तो किसके अधीन सातवाहनों ने है कि एक अधिकारी के रूप में काम किया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मौर्यों के अधीन। तो मौर्यों के अधीन ये लोगों ने जो सातवाहन लोगों ने था उन्होंने अधिकारी के रूप में काम करा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से वह महानतम कुषाण नेता कौन था जो बौद्ध बन गया था? तो कौन कुषाण नेता था या जो राजा था बौद्ध बन गया था, वो था कनिष्क। कौन था? कनिष्क। ऑप्शन सी क्या होगा? राइट आंसर होगा। आपको पता है कनिष्क के समय ही एक बुद्धिस्ट काउंसिल का आयोजन किया गया था। आपको इसका आंसर बताना है कि कितने नंबर का बुद्धिस्ट काउंसिल का आयोजन कनिष्क के काल में किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुषाण काल के दौरान मूर्तिकला की गंधार शैली निम्नलिखित में से किसका मिश्रण है? तो कुषाण काल के दौरान मूर्तिकला की जो गंधार शैली थी किसके किसके मिश्रण से बनती थी? यह बनती थी भारत और ग्रीक शैली के मिश्रण से। भारत और ग्रीक शैली के मिश्रण से कुषाण काल में जितनी भी मूर्ति कलाएं देखने को मिलेगी जिसे गंधार शैली कहते हैं, वो सभी में आपको भारत और ग्रीक के दोनों के कंबाइंड रूप देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि भूमिदान का प्रथम उल्लेख कब मिला? भूमिदान का प्रथम उल्लेख जो है हमें मिलता है सातवाहन के समय। सातवाहन के समय भूमिदान की शुरुआत हो गई थी।
उससे पहले भी हुई थी, लेकिन हमें प्रथम उल्लेख की अगर बात है तो उल्लेख जो है सातवाहन के समय से ही हमें मिलती है। फ्रेंड्स, अगर ये आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक अपना जरूर करें, हम समझ सकते हैं आपको वीडियो कैसा लगा। किस सातवाहन नरेश ने गाथा सप्तशती नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना की थी? तो गाथा सप्तशती की जो है कृति किसके द्वारा की गई थी? यह कृति की गई थी हाल के द्वारा। किसके द्वारा? हाल के द्वारा। ऑप्शन ए क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सातवाहनों के समय सर्वाधिक सिक्के किस धातु के बने थे? तो सातवाहनों के समय जो सर्वाधिक सिक्के बने होते थे वो शीशे के बने होते थे। किस चीज़ के? शीशे के सिक्के बनते थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सातवाहन शासक वरिष्ठ पुत्र पुलवामी, जिसका विवाह शक महाक्षत्रप रुद्रदमन की पुत्री से हुआ, ने कौन सी उपाधि धारण की थी? तो रुद्रदमन ने कौन सी उपाधि रुद्रदमन की पुत्री से जो जिसका पुलुमावी का जो विवाह हुआ था, उसने कौन सा जो है उपाधि धारण की थी उन्होंने? इसका राइट आंसर है दक्षिण पथेश्वर। दक्षिण पंथेश्वर के जो है उपाधि उन्होंने धारण की थी। कौन? सातवाहन शासक के वशिष्ठ पुत्र पुलुवामी। किसने? सातवाहन शासक के वशिष्ठ पुत्र पुलुवामी ने जो है दक्षिणा पथेश्वर की जो है उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट प्रश्न एंड लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का, अशोक द्वारा निर्मित सांची के स्तूप का आकार किस वंश के शासकों ने दुगुना करवाया था? तो अशोक ने बनवाया था सांची का स्तूप, ये आप जानते हैं, लेकिन इस स्तूप को दो गुना साइज बढ़ा के बना दिया गया। यह किसके द्वारा किया गया था? यह काम किया गया था शुंग के द्वारा। किसके गया? शुंग के द्वारा। ऑप्शन सी क्या होगा? राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दस हज़ार क्वेश्चन हम पूरा कंप्लीट आपको करवाएंगे। दस हज़ार क्वेश्चन कम नहीं होते हैं, बहुत क्वेश्चन होते हैं। जब हम आपको बिल्कुल सिलेक्टेड एनटीपीसी और ग्रुप डी को टारगेट रखते हुए अगर दस हज़ार क्वेश्चन कराएंगे तो ये सारे प्रश्न बहुत प्रश्न होते हैं। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ें ताकि हमें भी जो है मोटिवेशन मिल सके, हम अच्छा और काम कर सकें। Thanks For Watching. मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।